इंडिया नमस्ते भारत दोस्तो 14 जून 2020 और अब है मई 2021 यानि नेक्स मन सुसान सिंग राजपुत को ब्रूटल मडर केस को एक साल कम्प्लीट हो जाएगा बट CBI चुपी साथ के बैटी है उनको किसी से लेना देना नहीं है कोई ऐसा दिन गया है दोस्तों ट्विटर पे जिसमें हमने हैस्टाइग IPS नूपुर प्रसाद को हमने ट्विट ना किया हो हर एक एक SSRIANS ट्विट कर रहा है PMO Office को ट्विट कर रहा है हो मिनिस्टरी को ट्विट कर रहा है बट केवल जो रिस्पॉंस आ रहा है वो NCB की तरफ से आ रहा है मतलब यह है कि जब तक हम CBI गेट के पाहर हम प्रोटेस्ट ना करें तब तक CBI हमें अपडेट नहीं देगी अकिल CBI चाहती क्या है यह क्या जिया खान का केस बनाना चाहती है क्या CBI जाई दिसा का केस सॉल्व हुआ नहीं है सुसान सिंग राजपूत का केस सॉल्व हुआ नहीं है तो हम किस पे विश्वास करें दोस्तों इसको लेके लोगों ने बहुत ज़्यादा ट्विटर पर रियाक्ट किया है मैं आपको बताता हूँ लोगों ने क्या कहा है एक है सरमिस्था चौधरी ये लिखती है वाइ क्रिमिनल्स आ श्टिल रोमी स्कॉट फ्री इंस्पारिट आफ गिविंग कॉंट्रडिक्टरी स्टेट्मेंट्स बाइ पितानी संदीप एन हाउसमेट्स फॉर्स सेवरल टाइम्स अननेसेसरी डिले इन एससार केस दिखें दोस्तो एड़ दिरेट आईपीएस अंडस्कोर नूपूर प्रसाथ को इन्होंने टैक किया है रेहाना एससारिया ने लिखती है आई विल फॉट फाइट फॉर एससार इन एवरी सेकेंड एंड माई एंड अफ लाइफ एक और है ये लिखती है इस मी किर्थी दियर सी बीएई दो यूरमेंबर सुन इट विल बी नाइन मन्थ दाट यू तुक अप एससार केस and you promise that we will get closure in 45 days don't you feel this is high time to give some updates unnecessary delay in SSR केस अगें IPS underscore Nupur Prasad को नो नो टाग किया है PMO इंडिया को टाग किया है अगें यह है इस मी किर्थी a couple of months before new members joined current investigation team still no custody integration no arrest no updates एक है राजवल SP यह है after every 3 to 4 months CBI releases a statement saying that no aspect has been ruled out how long this will continue why suicide hasn't been ruled out yet PMO और IPS Nupur Prasad को टाग किया गया है दोस्तों आप समझ सकते हो कि लोगों ने किस हद तक आप पुछना चालू कर दिया है अगर CBI यह वीडियो देख रही है तो मैं उनसे request करता हूँ कि अब यह high time हो चुका है sir ma'am कि आप सुसान सिंग राजपूर दिसा मामले में आप update दे और एक solid update दे और दोस्तों आप इस बारे में क्या सुसते हो प्लीज जरूर कमेंट करके बताई अपके कमेंट का इंतिजार रहेगा और अगर अपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटा फट चैनल सब्सक्राइब कर लिजे